हेलो दोस्तों, आज की breaking news, बड़ी खबरें, मुख्य समाचार और ताजा तरीन हेडलाइंस के साथ मैं गोपाल मिश्रा हाजिर हूँ लेकर Aaj Ka Akhbar सुन लिया, समझो, पढ़ लिया। दोस्तों, आज तारीख है 13 दिसंबर 2022 और दिन है मंगलवार। आज की latest news अपडेट्स में हम जानेंगे, भूपेंद्र पटेल ने गुजरात के 18वें मुख्यमंत्री के तौर पर ली शपथ। टाटा ग्रुप जल्द ही देश भर में 100 छोटे एप्पल स्टोर्स खोलने की कर रहा है तैयारी। इंग्लैंड ने 22 साल बाद पाकिस्तान को उसके घर में टेस्ट सीरीज में हराया। चाँद की सैर पर जाएँगे टीवी शो बालवीर के चाइल्ड आर्टिस्ट देव जोशी और ऐसी तमाम बड़ी खबरों पर डालेंगे नजर। तो चलिए फटाफट शुरुआत करते हैं आज के रोचक तथ्य के साथ। एक research के मुताबिक घर पर किए जाने वाले छोटे-छोटे दैनिक कार्यों जैसे कि घर के फर्श पर पोछा लगाना, अपने डॉग को पार्क में टहलाना आपके लिए उतना ही अच्छा है जितना कि खेलना या जिम जाना। इससे लंबा जीवन जीने में मदद मिलती है। ऐसे दैनिक कार्यों से कैंसर, हार्ट अटैक और किसी भी जानलेवा बीमारी के विकास के जोखिम को कम किया जा सकता है। सत्तासी हजार पाँच सौ से ज्यादा ब्रिटिश वयस्कों पर हुई स्टडी में ये नतीजा आया है। अब सुनते हैं देश दुनिया राजनीति की सभी बड़ी खबरें। बासठ साल के भूपेंद्र पटेल ने कल सोमवार को गुजरात के 18वें मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। गांधीनगर सचिवालय के हेलीपैड ग्राउंड में राज्यपाल ने दोपहर दो बजे उन्हें पद की शपथ दिलाई। समारोह के लिए बनाए गए मंच पर पीएम मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ भाजपा शासित राज्यों के सीएम मौजूद रहे। वहीं 2000 से ज्यादा दूसरे नेता और 200 संत भी शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुए। गुजरात के 18वें मुख्यमंत्री बनने वाले पटेल पाटीदार समुदाय से इकलौते नेता हैं जो लगातार दूसरी बार सीएम बन रहे हैं। भूपेंद्र पटेल के बाद 16 मंत्रियों ने भी शपथ ली। इनमें 8 कैबिनेट, 2 स्वतंत्र प्रभार और 6 राज्य मंत्री हैं। दोस्तों, Aaj Ka Akhbar को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने में कृपया मेरी मदद करें और इस पॉडकास्ट को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स व अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जरूर शेयर करें। साथ ही यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। 9 दिसंबर को अरुणाचल प्रदेश में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी एलएसी पर भारत और चीन के सैनिकों की झड़प हुई थी। तवांग सेक्टर में हुई इस झड़प में दोनों तरफ के कुछ सैनिक मामूली रूप से जख्मी हुए। छह घायल जवानों को इलाज के लिए गुवाहाटी के हॉस्पिटल ले जाया गया है। रिपोर्ट के अनुसार चीनी सैनिक तवांग इलाके में भारत के एक पोस्ट को हटाना चाहते थे। चीन के 300 सैनिकों ने घुसपैठ की कोशिश की थी। इस घटना में चीनी फौज को भारतीय सेना से काफी ज्यादा नुकसान हुआ। लोकसभा में सोमवार को देश की अर्थव्यवस्था पर तीखी बहस हुई। विपक्ष ने डॉलर के मुकाबले गिरते रुपए को लेकर सवाल किए। इस पर वित्त मंत्री ने कहा कि संसद में कुछ लोग देश की बढ़ती अर्थव्यवस्था से जलते हैं। भारत सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था है, लेकिन विपक्ष को इससे परेशानी है। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और भाजपा के राज्यसभा सदस्य सुशील मोदी ने 2000 रुपए के नोट पर पाबंदी लगाने की मांग की है। उन्होंने कहा कि बड़े नंबर्स के जो नोट हैं, उनसे ब्लैक मनी रखने की संभावना ज़्यादा होती है, ऐसे में इसे बंद किया जाना चाहिए। दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया पर लगे मानहानि के मामले की सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को फटकारा कि आपको बिना किसी शर्त के माफ़ी मांग लेनी चाहिए थी, आप बहस को यहाँ तक ले आए तो अब असम सीएम पर लगाए गए भ्रष्टाचार को साबित करिए। मध्य प्रदेश में कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री राजा पटेरिया ने एक सभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हत्या की बात कही। पन्ना में हुई इस सभा में पटेरिया ने कहा कि अगर लोकतंत्र को बचाना है तो मोदी की हत्या को तत्पर रहो। हत्या का मतलब उन्होंने हराना बताया। हालाँकि इससे भाजपा नेता काफ़ी नाराज़ हैं। गुजरात सरकार ने मोरबी ब्रिज हादसे के प्रभावित परिवारों को 10-10 लाख रुपए की अतिरिक्त सहायता देने की घोषणा की है। मालूम हो कि इस हादसे में 143 लोगों की मृत्यु हुई थी। दक्षिण कोलकाता के शारदा मठ और रामकृष्ण शारदा मिशन की चौथी अध्यक्ष प्रव्रजिका भक्ति प्राण का निधन हो गया। उनकी उम्र 102 साल थी। मनी लॉन्ड्रिंग केस में अनिल देशमुख को सोमवार को जमानत मिल गई। तेरह महीने से वे जेल में बंद थे। उनके खिलाफ सीबीआई ने जो केस दर्ज किया था, उस मामले में जमानत मिली है। राजस्थान के कोटा में तीन कोचिंग स्टूडेंट्स ने सुसाइड कर लिया। इसमें दो स्टूडेंट एक ही हॉस्टल में रहते थे, दोनों सात महीने से हॉस्टल में रह रहे थे। अपने बयानों को लेकर लगातार विवादों में घिरे महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी ने गृह मंत्री अमित शाह को चिट्ठी लिखकर मार्गदर्शन मांगा है। उन्होंने गृह मंत्री से सलाह मांगी है कि उन्हें इस पद पर बने रहना चाहिए या नहीं। कोश्यारी ने यह चिट्ठी 6 दिसंबर को लिखी थी, जो अब सामने आई है। झारखंड के घाटशिला कॉलेज में सोमवार को विज्ञान प्रदर्शनी के दौरान एक मॉडल में धमाका हो गया। इससे 11 स्टूडेंट्स घायल हो गए। इंदौर में चेकिंग के दौरान एक ट्रैफ़िक पुलिसकर्मी की जान पर बनाई। दरअसल एक कार चालक को पुलिसकर्मी ने जब रोकने की कोशिश की तो वो कार भगाने लगा और बोनट पर चढ़े पुलिसकर्मी को चार किलोमीटर दूर तक ले गया। पिछले हफ़्ते देश में एक बड़े ऑनलाइन सेक्स रैकेट का पर्दाफाश हुआ है। इस रैकेट ने पिछले तीन साल में चौदह हज़ार से अधिक लड़कियों को जिस्म फरोशी के धंधे में धकेला। पुलिस ने 18 लोगों को गिरफ़्तार किया है और सैकड़ों लड़कियों को रेस्क्यू किया है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें कर्नाटक के हासन से भाजपा विधायक प्रीतम गौड़ा अपने विधानसभा के एक इलाके में मुस्लिम वोटर से कन्नड़ में बोल रहे हैं कि जब तक आप वोट नहीं देंगे तब तक आपका कोई पर्सनल काम नहीं होगा। इंग्लैंड के उच्च सदन हाउस ऑफ़ लॉर्ड्स में भारत के भगौड़े धर्मगुरु नित्यानंद की प्रतिनिधि को बुलाने पर विवाद हो गया। नित्यानंद पर भारत में अपनी अनुयायी का रेप करने और बच्चों को किडनैप करने का आरोप है। अफ़गानिस्तान की राजधानी काबुल में सोमवार को चीनी होटल के नाम से मशहूर एक रेस्टोरेंट और गेस्ट हाउस पर हमला हुआ। तालिबान ने कहा, कुल तीन हमलावरों ने होटल को निशाना बनाया, तीनों को मार दिया गया है। दो विदेशी नागरिक घायल हैं।
साल 1988 में लंदन से न्यूयॉर्क जाने वाली फ्लाइट पैन एम 103 में धमाके करने के आरोपी को अमेरिका ने रविवार को अपनी कस्टडी में लिया। चौंतीस साल पहले स्कॉटलैंड के लॉकरबी में हुए इस आतंकी हमले में फ्लाइट में मौजूद दो सौ उनसठ लोगों की मौत हो गई थी। इसके साथ ही 11 अन्य लोग इसका मलबा गिरने के कारण मारे गए थे। घटना में 270 लोगों की मौत हुई। यह इंग्लैंड की धरती पर हुआ अब तक का सबसे बड़ा आतंकी हमला माना जाता है। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा का आर्टेमिस वन मून मिशन अब पूरा हो गया है। रविवार रात ग्यारह बजकर दस मिनट पर ओरियन स्पेसक्राफ्ट 14 लाख मील की यात्रा कर पृथ्वी पर वापस लौट आया। इसकी लैंडिंग मैक्सिको के ग्वाडालूप द्वीप के पास प्रशांत महासागर में हुई। अब सुनते हैं Business वर्ल्ड की latest news. एयर इंडिया 500 नए विमान खरीदने की तैयारी में है। रिपोर्ट्स के मुताबिक टाटा ग्रुप की एयर इंडिया 500 नए विमान अपने बेड़े में शामिल करने के लिए ऑर्डर देने जा रही है। इनमें 400 छोटे विमान और 100 बड़े विमान शामिल होंगे। ट्विटर को टेक ओवर कर चुके इलोन मस्क ने नए साल में सैन फ्रांसिस्को हेडक्वार्टर के दो सौ पैंसठ आइटम्स नीलाम करने की घोषणा की है। नीलामी 17 जनवरी को ऑनलाइन होगी। इसमें कॉफी मशीन जैसे किचन आइटम, इलेक्ट्रॉनिक्स, फर्नीचर जैसी चीजें रखी गई हैं। नवंबर महीने में रिटेल महंगाई यानी सीपीआई घटकर पाँच दशमलव आठ आठ प्रतिशत पर आ गई। ये 11 महीने का निचला स्तर है। दिसंबर 2021 में महंगाई पाँच दशमलव पाँच नौ प्रतिशत पर थी। इसके बाद ये लगातार 6% के ऊपर बनी हुई थी। टाटा ग्रुप जल्द ही देश भर में 100 छोटे एप्पल स्टोर्स खोलने की तैयारी में है। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार एप्पल स्टोर्स के लिए टाटा के स्वामित्व वाली इन्फिनिटी रिटेल के साथ बातचीत चल रही है। इन्फिनिटी रिटेल भारत में क्रोमा स्टोर चलाती है। डालमिया भारत की सब्सिडरी डालमिया सीमेंट ने जयप्रकाश एसोसिएट्स के सीमेंट, क्लिंकर और बिजली संयंत्रों का अधिग्रहण करने के लिए एग्रीमेंट किया है। कंपनी के प्लांट मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में स्थित हैं। शेयर बाजार में कल मामूली गिरावट देखने को मिली। सेंसेक्स इक्यावन अंकों की गिरावट के साथ बासठ हजार एक सौ तीस पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी शून्य दशमलव पांच पांच अंक की बेहद मामूली बढ़त के साथ अठारह हजार चार सौ संतानवे के स्तर पर बंद हुआ। भारत सरकार ने पाकिस्तानी ओटीटी प्लेटफॉर्म विडली टीवी पर बैन लगा दिया है। इसका कंटेंट भारत की सुरक्षा और अखंडता को नुकसान पहुंचाने वाला था। अब सुनते हैं खेल जगत के मुख्य समाचार। सत्रह साल बाद पाकिस्तान दौरा कर रही इंग्लैंड की टीम ने तीन टेस्ट मैचों की सीरीज जीत ली है। उसने दूसरे मुकाबले में पाकिस्तान को 26 रनों से हराया। इस जीत के साथ ही इंग्लिश टीम ने सीरीज में दो शून्य की अजेय बढ़त बना ली है। फीफा वर्ल्ड कप अब अपने अंतिम पड़ाव पर पहुंच चुका है। कल 14 दिसंबर को अर्जेंटीना, क्रोएशिया और 15 दिसंबर को फ्रांस, मोरक्को के बीच सेमीफाइनल खेला जाएगा। फाइनल 18 दिसंबर रविवार को होगा। आखिरी बॉल पर विद्या की चौके और स्मृति मंधाना की आकर्षक पारी के दम पर इंडियन विमेंस टीम ने पांच बार की T twenty world champion Australia पर रोमांचक जीत दर्ज की। उसने सांस थाम देने वाले मुकाबले में बीते रविवार को ऑस्ट्रेलिया को चार रन से हरा दिया। मेहमानों ने टॉस हारकर बल्लेबाजी करते हुए एक विकेट पर एक सौ सत्तासी रन बनाए। ऐसे में भारतीय टीम को जीत के लिए एक रनों का लक्ष्य मिला। जवाब में भारतीय टीम ने भी तय 20 ओवर में पाँच विकेट पर इतने ही रन बनाए। इस मैच में स्मृति मंधाना ने उनचास बॉल पर उनासी रन की धमाकेदार पारी खेली। इसके बाद सुपर ओवर में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 रन बनाए। जवाब में ऑस्ट्रेलियाई टीम 16 रन ही बना सकी। लगातार दो ओलंपिक गोल्ड जीतने वाले केन्या के middle distance runner David Rudisha एक प्लेन क्रैश में बाल बाल बच गए। उनका प्लेन एक मैदान पर जाकर क्रैश हो गया। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि यदि Aaj Ka Akhbar आपको पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को अपनी एक प्यारी सी लाइक देकर सपोर्ट करना ना भूलें और इसे उन मित्रों के साथ जरूर शेयर करें जो बिना समय गंवाए दिन भर की बड़ी खबरों को सुनना चाहते हों। तो चलिए अब सुनते हैं मनोरंजन जगत की कुछ बड़ी खबरें। ऋतिक रोशन ने एक इंटरव्यू में कहा है कि एक समय था जब वो फिजिकल और मेंटल कंडीशन से जूझते रहते थे। बहुत अधिक हकलाने के कारण स्कूल में उन्हें काफी ज्यादा तंग किया जाता था। गर्लफ्रेंड तो दूर, उनका कोई दोस्त तक नहीं था। वो अकेले में बैठकर घंटों रोते रहते थे। इनकम टैक्स विभाग ने सोमवार को ब्लॉकबस्टर फिल्म पुष्पा बनाने वाली तेलुगु प्रोडक्शन कंपनी मैत्री के कई ठिकानों पर छापेमारी की। IT अधिकारियों को शक है कि इस प्रोडक्शन कंपनी में कुछ एनआरआई लोगों ने भी निवेश किया है। शाहरुख खान ने रविवार को मां वैष्णो देवी के दर्शन किए। कहा जा रहा है कि वो अपनी अपकमिंग फिल्म पठान के प्रमोशन के लिए पहुंचे थे। कुछ दिन पहले फिल्म डंकी की शूटिंग पूरी करने के बाद शाहरुख खान मक्का पहुंचे थे। वहां उन्होंने इस्लामी तीर्थ यात्रा उमराह की थी। शाहरुख खान की मोस्ट अवेटेड फिल्म पठान का पहला सॉन्ग इस बीच रिलीज हो गया है। इसका नाम है बेशरम रंग। कल थलाइवा यानी रजनीकांत ने अपना बहत्तरवां जन्मदिन मनाया। उन्हें देश दुनिया से काफी बधाइयां मिली। सब टीवी के फेमस टीवी शो बालवीर में बालवीर का किरदार निभाने वाले चाइल्ड आर्टिस्ट देव जोशी जल्द ही चांद की सैर पर जाने वाले हैं। जापान के अरबपति ने यह ट्रिप फाइनल कर दी है। ट्रिप पर जाने वाले लोगों को शॉर्टलिस्ट कर लिया गया है, जिसमें देव का भी नाम शामिल है। फिल्म आरआरआर को प्रतिष्ठित गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में नॉमिनेशन मिला है। ये nomination best non English film की कैटेगरी में दिया गया है। और अब आज की रोचक खबर, अमेरिका के फ्लोरिडा से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक व्यक्ति ने पुलिस को यह कहकर चौंका दिया कि उसने दो डकैतियों की वारदात को इसलिए अंजाम दिया क्योंकि वह बेकार में बोर हो रहा था और कुछ नया करके अपना दिल बहलाना चाहता था। फ्लोरिडा की पुलिस ने इस व्यक्ति को ओरलैंडो शहर के गैस स्टेशन और बैंक में डकैती के मामले में गिरफ्तार किया है, जिसके बाद पूछताछ में उसने ये खुलासा किया। तो दोस्तों, ये हो गई आज के प्रमुख समाचार पत्रों में छपी ताजा तरीन खबरें। अब समय है कल पूछे गए प्रश्न का उत्तर देने का। कल मैंने पूछा था किस राज्य में सलाम आरती का नाम बदलकर संध्या आरती कर दिया गया है? कर्नाटक, केरल या तमिलनाडु? सही जवाब है कर्नाटक। जिन्होंने भी सही उत्तर दिया उन्हें बधाई। और अब आज का सवाल, आज का सवाल है कि हाल ही में अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा का कौन सा मिशन पूरा हुआ है? A Artemis one Mangal mission, B Artemis one moon mission या C Artemis one Venus mission. कृपया comment के माध्यम से अपना उत्तर जरूर दें। Aaj Ka Akhbar अंत तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। And once again I request you to please subscribe our channel and share this podcast with your friends. तो कल फिर होगी मुलाकात, क्योंकि हर दिन हर बार लेकर आता हूं मैं Aaj Ka Akhbar. तब तक के लिए नमस्कार।